आप सभी पलवान यूज़र का इस Devbhoomi Pariwar Haldwani के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों। और जिस तरीके से सिस्टम ने एक कमिटमेंट किया था कि 25 जनवरी से पहले पहले आपका पीबीसी मेटा टोकन जो भी आपने सेटलमेंट किया है उसका मेटा सीड वैल्यू के अंदर पार्टिसिपेशन होगा और किस तरीके से आप पीबीसी मेटा सीड वैल्यू को क्लिक करेंगे और क्या प्रोसीजर है उस पर हम चर्चा करेंगे दोस्तों। और आशा करता हूं कि अगर आप नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और इस वीडियो को जन जन तक पहुंचाने का प्रयास करें दोस्तों। और दोस्तों ये सब प्रोसेस करने से पहले मैं पुनः आप सभी को बधाई देता हूं कि आपने इस ऑटोपोल में भागीदारी की, सीड फंडिंग करी, टोकन फार्मिंग करी। सिस्टम इसका रिवॉर्ड आपको निरंतर कमिटमेंट के हिसाब से देने का प्रयास कर रहा है दोस्तों। और जो मेन चीज़ें हैं जो आपने ध्यान रखनी है इस पीबीसी जो डीपी से हम मेटा सीड फंडिंग कर रहे हैं, इसमें आपको ये ध्यान देना दोस्तों, ये टोटल भी सिस्टम के पीबीसी मेटा टोकन को उठा ले रहा है और अगर आपका वॉलेट एक बार ज़ीरो हो गया तो दोबारा आप उसको ऊपर नहीं कर सकते। तो अगर आप वो चीज़ करना चाहते हैं तो उसमें कुछ अमाउंट ज़रूर रखें दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। ये एक Devbhoomi Pariwar Haldwani का एक अकाउंट है दोस्तों। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 464 डीपी अवेलेबल है। यहाँ पर नीचे ऑप्शन आएगा redeem for PBC meta seed value, तो इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही दोस्तों ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपका वॉलेट जो फार्मिंग आईडी है वो यहाँ पर शो होगी, उसको आप ज़रूर कंफर्म कर लीजिएगा अपनी ट्रस्ट वॉलेट में जाके फार्मिंग आईडी के साथ, उसके बाद ही इस ऑप्शन को जाइएगा। और दोस्तों सिस्टम एक ही बार में चार्ज के साथ साथ जितना भी एलिजिबल डीपी आपके पास अवेलेबल उसको पूरा उठा के यहाँ पर पुटअप कर रहा, तो इसकी वैल्यू को हम एडिट करने का ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि मैं कुछ कम उससे करूँ तो सिस्टम ने वो ऑप्शन नहीं रखा है। तो दोस्तों इस चीज़ को गौर करना होगा कि आप इसके अंदर अभी एडिट का कोई भी ऑप्शन एक्टिव नहीं है, तो आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर आप इसको स्टैक करते हैं तो आपका पूरा जो वॉलेट है वो ज़ीरो हो जाएगा, यानी सभी जो डीपी हैं वो आपके सीड फंडिंग के अंदर चले जाएंगे। पीबीसी मेटा सीड वैल्यू इसका नाम दिया गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, use DP for PBC meta seed value. यहाँ पर कोई मैनुअल एंट्री नहीं करने को दी है। जहाँ तक हम लोग सोच रहे थे कि हम कुछ अमाउंट इसमें रख कर अपने वॉलेट को एक्टिव रख सकते हैं आगे के लिए, लेकिन ऐसा ऑप्शन सिस्टम ने नहीं दिया है। सिस्टम ऑटोमेटिकली जितना भी एलिजिबल डीपी है और चार्ज काटने के बाद जितना भी डीपी उसमें शेष बच रहा है उसको स्टैकिंग के लिए लेके आ रहा है। तो यहाँ पर आपने कुछ नहीं करना है क्योंकि सिस्टम ने कुछ करने को छोड़ा नहीं है। आप केवल अपनी पीबीसी मेटा की यूज़र आईडी पर नज़र रखें, उसको मैचअप करा लें। उसके बाद नीचे आप देख पा रहे होंगे कि आपके पास जितने भी डीपी होंगे उसका एलिजिबल डीपी जो भी होगा वो वहाँ पर एंटर होकर ऑटोमेटिक आएगा, उसको कोई भी एडिट करने का परमिशन नहीं है। मतलब ये तय है कि सिस्टम एक बार में आपको सेटल करना चाहता है। और उसके बाद आप उसके सामने stake for PBC Meta seed value पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपका ये जो है मैसेज आ जाएगा कि successfully your request to get PBC Meta seed value through DP has been processed. The PBC Meta seed value will continue to be credited to seed value account of the PBC Meta user ID linked by you at the rate of 0.125% per day. यानी ये आपको बहुत से लोगों का ये भी क्वेश्चन है कि ये शो कहाँ पर होगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है वो भी हम लाइव चर्चा करेंगे। इसके आप स्क्रीनशॉट ले लें दोस्तों एक एविडेंस के तौर पे, और यहाँ पर कंडीशन देख लें, और यहाँ जो ये ट्रांजैक्शन गिरी है इसका भी आप स्क्रीनशॉट ज़रूर लें अपने एविडेंस के लिए कि प्रोसेस कहाँ तक हुई थी, क्योंकि एक बार जब आपने ये अकाउंट लॉग आउट कर लिया उसके बाद आप इस अकाउंट के अंदर बिल्कुल लॉगिन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सिस्टम फाइनल सेटलमेंट जो अपना कमिटमेंट है उसको फुलफिल कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जैसे आपने ये सेटल कर लिया तो आप क्या कर सकते हैं कि अपने डाउनलाइन यूज़र जो भी आप देखना चाहें, जो भी आपके अंदर एक्टिव यूज़र हैं उनकी स्क्रीनशॉट लेके उनका बैकअप ले सकते हैं, क्योंकि एक बार जब आप इससे साइन आउट हो गए तो उसके बाद ये आपको शो अप नहीं करेगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो आप जितना भी बैकअप लेना चाहें अपना ये स्टैकिंग कंप्लीट करने के बाद ले लें। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दोस्तों इस वॉलेट में ज़ीरो हो गया है, और अब मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा कि अगर हम इसको लॉग आउट करते हैं तो ये जो अकाउंट है आप दोबारा इसमें एंटर नहीं कर पाएंगे। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और हम दोबारा लॉगिन करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों हमने ये वाला अकाउंट सेटल किया था, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे dear Sally your account settle 16 June. तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये अकाउंट अब आप आने वाले समय में कभी भी दोबारा ओपन नहीं कर सकते। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमारी टीम का क्वेश्चन आ रहा है कि ये हमें शो कहाँ पर होगा। तो दोस्तों आपको अपने ट्रस्ट वॉलेट के अंदर जाना है और ट्रस्ट वॉलेट जैसे ही ओपन होगा उसके टोकन फार्मिंग के अंदर जाना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोकन फार्मिंग के अंदर जहाँ पर सीड वैल्यू का आता है वहाँ पर एक ट्रांजैक्शन अभी तक शो हो रहा है। अभी सिस्टम आने वाले समय में ये डिक्लेयर करेगा कि ये एंट्री कहाँ और किस तरीके से रिलीज होगी। और जिस तरीके से अभी जो चीज़ें निकल के आ रही दोस्तों, ये एक एंट्री सीड वैल्यू के अंदर गिरा रहा है, जहाँ पर आपको मेंशन किया गया है कि इतने डीपी आपके उठाए गए हैं और इसमें इतना जो आपको रिवॉर्ड है वो ऑन the spot आपको रिवॉर्ड मिल जा रहा है। और उस रिवॉर्ड की खातिर आप आने वाले समय में आपको जो भी D P, P B C Meta या फिर बी यू एस टी जो पर डे रिलीज होगा वो आपको वहाँ पर शो होगा।
दोस्तों देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समय लग रहा है और आप इस चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, क्योंकि एक बार जब आप एग्ज़िट हो जाते हैं तो उसके बाद आप उसके अंदर लॉग आउट नहीं, लॉग इन नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि अपना जो भी आपको बैकअप लेना है वो आप बैकअप पहले से लेके रखें, क्योंकि दोस्तों उसके बाद आप इस सिस्टम के अंदर नहीं घुस पाएंगे, क्योंकि सिस्टम आपको सेटल कर रहा है। यहाँ पर हम देख पाएंगे कि कहाँ पर ये जो वैल्यू गिरी है। यहाँ पर हम ब्राउज़र में ट्रस्ट वॉलेट के अंदर जाएंगे जो हमने अभी सेटल किया है फाइनली, जिसको हमने मेटा सीड वैल्यू के अंदर डाला है। तो आपको सीधे टोकन फार्मिंग के अंदर जाना है और यहाँ पर ट्रस्ट वॉलेट ओपन हो रहा है। ये देखिए दोस्तों जो नई अपडेट है वो शो हो रही है और यहाँ पर आपने अपना पिन एंटर करना है। ये सब चीज़ें आप ऑलरेडी डेली करते आए हैं दोस्तों, केवल हमारा इंडिकेशन का मतलब यही है कि जो भी आपने एंट्री आज सीड फंडिंग के अंदर डीपी के माध्यम से गिराई है वो आपको कहाँ पर शो होगी। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, आप सीधे ट्रांजैक्शन रिपोर्ट में चलिए और ट्रांजैक्शन रिपोर्ट में जाके आपको यहाँ पर दिखाई देगा दोस्तों redeem available value for transaction में जो सबसे नीचे जहाँ पर हमारा पंद्रह परसेंट अभी तक ऊपर जो आपका मेन फार्मिंग से उससे कट के आ रहा था, तो उसके पीबीसी मेटा टोकन है, पीबीसी मेटा टोकन के अंदर सीड वैल्यू है नीचे, उस सीड वैल्यू के सामने दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि व्यू रिपोर्ट लिखा हुआ है। इस व्यू रिपोर्ट को आप क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि 24 जनवरी 441 और यहाँ पर जो रिवॉर्ड मिला है वो रिवॉर्ड क्रेडिट यहाँ पर हो चुका है। तो यहाँ पर एक एविडेंस अभी तक सिस्टम दिखा रहा है कि सीड वैल्यू के ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट जहाँ पर आती है वहाँ पर ये ट्रांजैक्शन आपको शो होगा। यानी आपको सीड फंडिंग की नहीं, टोकन फार्मिंग के अंदर ट्रांजैक्शन रिपोर्ट के अंदर जाना होगा और जहाँ पर सबसे पहले आपका पीबीसी मेटा टोकन के नीचे जो सीड वैल्यू आती है, जहाँ पर सिस्टम अभी तक हमें पंद्रह परसेंट दे रहा था जब भी हमारा पूरा बी जो पर डे रिलीज हो रहे थे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके व्यू रिपोर्ट पे आप जाएंगे और यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। वहाँ सिस्टम ने एक ट्रांजैक्शन गिराया है कि आपका टोटल डीपी कितना वहाँ से उठ के सीड सीड फंडिंग के अंदर गया है। तो यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन देख सकते हैं, सीड रिवॉर्ड 441, बाकी जो चार्जेज होंगे वो डेबिट हो गए होंगे, लेकिन जो आपका सेफ डीपी यहाँ पर आया हुआ है बीयूएसडी के तौर पर उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहीं से पर डे आपका परसेंटेज के हिसाब से आपको रिलीज करके मिलेगा। तो इसको क्लोज कर सकते हैं दोस्तों। और आशा करता हूं कि ये पुष्टि के साथ ये जानकारी आप अपनी टीम तक शेयर करें और ये ध्यान रखें दोस्तों, पर्ल वाइन में जो आप लॉगिन कर रहे हैं अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड का बैकअप ज़रूर ले लें और उसके अंदर जितने भी आपके यूटिलाइजेशन करने के जो यूज़र हैं या जो हैं उसका सारा स्क्रीनशॉट और एक बैकअप लेके रखें, क्योंकि नेक्स्ट टाइम आप उसको लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये थी आपकी तथ्यों के साथ जानकारी। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तब तक thank you, thank you so much.